इस भयंकर गर्मी को दूर भगाने के लिए, शरीर को राहत पहुंचाने के लिए, शरीर में ठंडक प्रदान करने के लिए मैं आपके साथ दो बहुत ही टेस्टी तरबूज के sharbat की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक तरबूज लिया है जिसे बहुत अच्छे से धो लिया है और उसके बाद मैं इसे कट कर रही हूँ। गर्मियों में बहुत ही अच्छा तरबूज मार्केट में मिलता है, मीठा मीठा तरबूज। तरबूज में वाटर कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है तो हमें इसे ज़रूर खाना चाहिए। ये हमारे शरीर में पानी की कमी नहीं होने देता, शरीर को हाइड्रेट रखता है और आपको बहुत ही ठंडक प्रदान करता है। तो यहाँ पर तरबूज को दो हिस्सों में कट करने के बाद मैं इस तरीके से इसे कट कर रही हूँ। और हमें यहाँ पर क्या करना है, तरबूज के sharbat बनाने के लिए तरबूज के कुछ पीसेस बड़े-बड़े कट करने हैं और कुछ पीसेस आपको छोटे कट करने हैं। ये जो तरबूज के sharbat हैं इन्हें आसानी से आप घर में बना सकते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो यहाँ पर आपको दो sharbat बनाना मैं बता रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने तरबूज को इस तरीके से पहले कट कर लिया है और अब आपको क्या करना है, तरबूज को इस तरीके से आपको कट करना है, इसका छिलका आपको अलग कर देना है और ये जो रेड वाला पोर्शन है ये अलग कर लेना है। अब इस तरह कुछ पीसेस आपको बड़े-बड़े कट कर लेने हैं। यहाँ पर इसके बीज निकालने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है, बस इस तरीके से इसके बड़े-बड़े से पीसेस आप कट कर लीजिए। और कुछ पीसेस बड़े-बड़े कट करने के बाद अब आप क्या करेंगे, यहाँ पर तरबूज लेंगे और इसके कुछ पीसेस आप छोटे-छोटे कट करेंगे। तो यहाँ पर मैं इस तरीके से ये छोटे-छोटे पीसेस कट कर रही हूँ। तो इसी तरीके से आपको तरबूज को कट करके तैयार कर लेना है। ये जो आपने छोटे-छोटे से पीसेस कट किए हैं ना, इनमें से आप बीज निकाल दीजिएगा और जो बड़े पीसेस हैं उनमें बीज रह जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। तो जो पहला sharbat बना रहे हैं उसके लिए आपको क्या करना है, आपको लेना है एक मिक्सी का जार और इसमें लगभग डेढ़ कप के करीब आपको ये तरबूज के बड़े वाले टुकड़े डाल देने हैं। 20 से 25 इसमें पुदीना पत्ते डाल दीजिए। अगर फ्रेश पुदीना ना हो तो सूखा पुदीना आधा चम्मच डाल सकते हैं। दो चम्मच इसमें मैंने चीनी डाल दी है। इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच रेगुलर नमक और एक चौथाई चम्मच इसमें डाल दें काला नमक और इसमें एक चौथाई चम्मच डाल दें भुना हुआ ज़ीरा पाउडर। अब आपको इसमें आधा नींबू का रस निचोड़ देना है और इसके बाद आपको इसके अंदर डालना है पानी। फ्रिज का ठंडा पानी लिया है मैंने। तो यहाँ पर थ्री फोर्थ ग्लास के करीब मैंने इसमें पानी डाल दिया है। जार का ढक्कन बंद करें, इसे अच्छे से पीस कर तैयार करें। तो ये देखिए हमने इसे ब्लेंड कर लिया है। अब आपको एक बड़ा बोल लेना है, इसके ऊपर एक छलनी लगानी है और इसे छान लेना है। जब हम तरबूज के टुकड़ों को मिक्सी के जार में डालकर पीसते हैं तो उनके साथ बीज भी पिस जाते हैं। तो इस तरह आप इसे छान लेंगे तो ये जो बीज के छोटे-छोटे दाने से बचे हैं ना, ये निकल जाएंगे। अब छलनी में से आप इसे हटा दें और ये देखिए बहुत ही बढ़िया, बहुत ही Refreshing sharbat है तैयार। अब आपको क्या करना है, आपको एक ग्लास लेना है, इसमें दो आइस क्यूब्स डालने हैं और इसमें डालने एक चौथाई चम्मच चाट मसाला और ये जो आपने तरबूज का sharbat तैयार किया है इसे आप इसके अंदर डाल देंगे और बहुत अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे।
इस ग्लास को आपको ऊपर तक पूरा नहीं भरना है, क्योंकि अभी हम इसमें तरबूज के छोटे छोटे पीसेस और डालने वाले हैं। तो यहाँ पर जो हमने तरबूज छोटे छोटे पीसेस में कट करके रखा था वो हम इसके अंदर डाल देंगे। इस तरह जब आप ये तरबूज का sharbat पियेंगे तो ये छोटे छोटे पीसेस मुंह में आएंगे जो खाने में बहुत अच्छे लगेंगे। अब इसे पुदीना पत्ते से गार्निश कर दीजिए। गर्मी में राहत प्रदान करने वाला तरबूज का sharbat हो चुका है तैयार। तो आप भी जब भी घर तरबूज लाएं तो इस तरीके से ये sharbat ज़रूर बनाएं। अब मैं आपको तरबूज का दूसरा sharbat बनाना बताती हूँ। यहाँ मैंने एक बड़ा बोल लिया है और इसमें मैंने टू टेबल स्पून गुलाब का sharbat डाल दिया है। आप इसकी जगह रूह अफ़ज़ा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें मैंने दो चम्मच पाउडर शुगर डाला है, चीनी को पीस कर डाला है। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच नींबू का रस और इसमें डाल देंगे आधा चम्मच काला नमक। और अब आपको सभी चीज़ों को मिक्स करना है। देखिए, अगर चीनी पीस कर डालेंगे तो बहुत आसानी से ऐसे घुल जाती है, ज़्यादा समय इसे बनाने में नहीं लगता है। अगर आप चीनी साबुत डालेंगे तो उसे थोड़ी देर तक आपको ऐसे घोलना पड़ेगा। तो यहाँ पर सभी चीज़ें मिक्स हो गई हैं। अब आप इसमें डाल दें पानी। मैंने इसमें फ्रिज का ठंडा पानी डाला है और लगभग दो ग्लास के करीब मैंने इसमें ठंडा पानी डाल दिया है। अच्छी तरीके से इसे आपको मिक्स कर लेना है। अब यहाँ पर आप इसमें डाल देंगे तरबूज के पीसेस। ये मैंने पहले से ही छोटे छोटे पीसेस काट के रखे हुए हैं, ये इसमें डाल दिए हैं। अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। जब भी आपके बच्चे आप कहीं बाहर से धूप में से घर में आ रहे हैं और आपको कुछ ठंडा ठंडा रिफ़्रेशिंग पीना है तो फटाफट से आप इन दोनों sharbat में से कोई सा भी sharbat बना सकते हैं जो हेल्दी है, टेस्टी है और बहुत ही ताजगी प्रदान करने वाला है। तो यहाँ पर हमने इस sharbat को सर्व कर लिया है। तो आप भी गर्मी को दूर भगाने के लिए, हेल्दी रहने के लिए गर्मियों में ये sharbat ज़रूर पिएं। रेसिपी पसंद आई तो लाइक, कमेंट, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करें।